बंगाल की खाड़ी से उठे महातूफान amphan ने बंगाल और उड़ीसा पर जमकर कहर बरपाया। इस महातूफान की वजह से अब तक राज्य में 10 से 12 लोगों की मौत हो गई है। रिपोर्ट के मुताबिक उत्तर दक्षिण 24 परगना में तूफान ने सबसे ज्यादा तबाही मचाई है। पूरे तरीके से बर्बाद हुए कोलकाता में भी तूफान की वजह से भारी नुकसान देखा गया और सचिवालय को बड़ा नुकसान पहुंचा है। तूफान की वजह से कम्युनिकेशन प्रभावित हुआ है और कई लोगों की जान चली गई है। कई जगह बिजली के खंभे गिर गए हैं, बहुत कुछ बर्बाद हो गया है। ये नुकसान जान और माल दोनों का हो रहा है। अब तक करीब सैकड़ों करोड़ों का नुकसान होने की आशंका जताई जा रही है। इस प्राकृतिक आपदा से बंगाल को भारी नुकसान हुआ है और बंगाल तहस नहस दिखाई दे रहा है। cyclone amphan पश्चिम बंगाल बांग्लादेश के हटिया द्वीप के बीच पश्चिम बंगाल बांग्लादेश तट को पार कर गया है और इसकी रफ्तार इस समय एक सौ पैंसठ किलोमीटर देखी गई। पश्चिम बंगाल में तूफान की वजह से भारी बारिश शुरू हुई और कई मकान ढह गए और 4 लाख से ज़्यादा लोगों को सुरक्षित स्थानों पर ले जाया गया है। मौसम विभाग लगातार इस तूफान पर नज़र बनाए हुए है और एनडीआरएफ की टीम राहत और बचाव कार्य में जुटी हुई है। राष्ट्रीय आपदा बचाव दल एनडीआरएफ की 20 टीमों को राज्य में तैनात किया गया है, वहीं अन्य 24 टीमों को तैनात करने के लिए तैयार रखा गया है। इन टीमों को एक और समस्या का सामना करना पड़ रहा है क्योंकि फिलहाल कोविड 19 को देखते हुए काम करना होगा, इसलिए सभी बल पीपीई किट से लैस हैं और लोगों को सुरक्षित स्थान पर पहुंचाने का प्रयास कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल में सर्वाधिक प्रभावित होने वाले जिलों में दक्षिण 24 परगना में 6 दल, पूर्वी मिदनापुर में 4 और उत्तर 24 परगना तथा राजघाट में तीन-तीन दलों को तैनात किया गया है। सभी टीमों के पास वायरलेस और सैटेलाइट संचार उपकरण है और महामारी को देखते हुए इस आपदा से निपटने की कोशिश की जा रही है। amphan तूफान में उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में जो कहर बरपाया है उसकी कुछ तस्वीरें सामने आई हैं जो बहुत ही भयावह है। तूफान की वजह से कई मकान ढह गए हैं और बड़ी संख्या में पेड़ अपनी जड़ों से उखड़कर रास्तों पर गिर गए हैं। amphan से सचिवालय को जो नुकसान हुआ है उसकी वजह से कम्युनिकेशन की सुविधाएं प्रभावित हुई हैं। कोलकाता की सड़कों का ये नज़ारा देखिए, जहां बारिश और तेज़ हवा से पेड़ गिर गया है और सड़कों पर कुछ इस तरह का नज़ारा दिखाई दे रहा है। बिजली के तार भी टूटे हुए दिख रहे हैं, खंभे टेढ़े हो गए हैं और कुछ खंभे गिर भी चुके हैं, जो तेज़ हवा और मूसलाधार बारिश की वजह से ये हाल है। एनडीआरएफ की टीम रास्ते में गिरे पेड़ों को काटकर हटाने की कोशिश कोशिश करती दिख रही है और राहत और बचाव कार्य में एनडीआरएफ की टीम पूरी मुस्तैदी के साथ लगी हुई है। amphan महातूफान की वजह से लैंडफॉल भी देखा गया और उस समय हवाएं 100 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से चल रही थी।
कोलकाता को इस तूफान की वजह से भारी नुकसान उठाना पड़ रहा है और एयरपोर्ट की तरफ जाने वाले रास्ते को एनडीआरएफ की टीम खाली करती हुई दिखाई दे रही है, जहां पर बड़ी संख्या में पेड़ गिरे हुए हैं। पश्चिम बंगाल की सड़कों पर पानी भर गया है और तेज हवाएं चल रही हैं, जिसकी वजह से पेड़ों के गिरने का डर बना हुआ है। तेज हवा और बारिश से कई घरों की छत पर लगे टीन भी हवा से उड़कर काफी दूर जा गिरे हैं। इस तूफान ने पश्चिम बंगाल को पूरी तरह से तहस-नहस कर दिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.